Welcome to class oxide current affair. Daily current affair के इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे 7 August 2023 current affair in Hindi and English. कोई डाउट क्वारी हो तो यहाँ मुझसे जुड़ सकते हो, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। पहली करंट अफेयर है, प्राइम मिनिस्टर ने फाउंडेशन स्टोन जो है वो ले किया है टोटल 508 508 रेलवे स्टेशन जो है उनका रीडेवलपमेंट के लिए। तो आपको यहाँ पे याद बस ये रखना रखना है कि प्राइम मिनिस्टर ने पूरे देश भर में 508 नए 508 रेलवे स्टेशन जो है इनको जो है फिर से रीडेवलप करेंगे, लाइक इनको फिर से जो है वो बड़ा करेंगे, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार करेंगे। तो बस नंबर आप याद रखो। अगली करंट अफेयर है, चाइना ने बिल्ड कर लिया है, बना लिया है अपना एक नया military base in Cambodia. See, China की इससे पहले एक मिलिट्री बेस थी, प्रॉपर मिलिट्री बेस, जहां पे चाइना चाइनीज सोल्जर्स जो है वो डिप्लॉयड रहेंगे। तो इससे पहले इनकी एक मिलिट्री बेस, बेस बनाया था इन्होंने डिजीबूती में, है ना, अफ्रीका, एक अफ्रीकन कंट्री है वहां। अब जो दूसरा वाला जो है ये बन गया है कहाँ पे, कंबोडिया में। तो याद रखना ये एक प्रॉपर मिलिट्री बेस है। अगली करंट अफेयर देखते हैं। अगली करंट अफेयर है, इंडिया की एक प्लेयर है ज्योति यारजी, तो इन्होंने जो है जीत लिया है ब्रोंज मेडल। ब्रोंज मेडल कौन से इवेंट में, तो वुमेन्स 100 मीटर हर्डल जो रेस जो होती है इसमें ब्रोंज मेडल जीता है। और ये कहाँ हुआ, तो फीसू वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 जो कि चाइना में हो रहा था, उसमें इन्होंने ये मेडल को हासिल किया है। तो याद रखना ब्रोंज मेडल जीता है इंडिया की ज्योति यारजी ने। अगली करंट अफेयर देख लेते हैं। अगली करंट अफेयर है, गवर्नमेंट का एक स्कीम, एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसका नाम है भारत नेट। इसमें इसमें है क्या कि गवर्नमेंट जो है, जो ग्रामीण क्षेत्र जो है, जो रूरल एरियाज जो है, वहां पे गवर्नमेंट इंटरनेट ब्रॉडबैंड कनेक्शन जो है, इंटरनेट जो है वो प्रोवाइड करने का ट्राई कर रही है, ठीक है। तो इसके लिए इन्होंने जो है ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया। अब इस प्रोजेक्ट को इन्होंने डिसाइड किया है कि चालीस हजार नए विलेजेस तक पहुंचाएंगे। पहले तो था ही, सॉरी, सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड, तो छह लाख चालीस हजार नए विलेजेस तक जो है ये ब्रॉडबैंड इंटरनेट की कनेक्टिविटी पहुंचाएंगे। और इसके लिए जो पैसे खर्च करेंगे वो यहाँ पे आप देख लो, one lakh thirty nine thousand five hundred seventy nine crore. तो आप अमाउंट कितना खर्च कर रहे हैं याद रखो, और कितने विलेजेस तक लेके जा रहे हैं याद रखो। प्रोजेक्ट का नाम क्या है, भारत नेट, भारत नेट। अगली करंट अफेयर देख लेते हैं। अगली करंट अफेयर है अदिति स्वामी। अदिति स्वामी ये बन गई है भारत की पहली player, first ever Indian player जिन्होंने इंडिविजुअल लेवल पे जो है वर्ल्ड टाइटल जो है उसमें क्या जीता है, गोल्ड जीता है, ठीक है। देखो बर्लिन में एक इवेंट चल रहा है, ठीक है, एक इवेंट चल रहा है, that is world archery championship. तो ये इवेंट जो है ना वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप में इन्होंने इस इवेंट में अदिति स्वामी इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता है इंडिविजुअल कैटेगरी में, ठीक है। इससे पहले देखो ये जो इवेंट है ना वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप का, ये इवेंट इंडिया की आजादी से पहले से शुरू है, ये लगभग 1931 से ये जो है ये हो रहा है। लेकिन पहला बार ऐसा है कि इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है। अब वो दिलवाया किसने, अदिति स्वामी ने। और इसके साथ ही अदिति स्वामी अब बन गई है दुनिया की, अदिति स्वामी जो है ये बन गई है youngest to win individual gold at the world championship. तो सबसे युवा प्लेयर जो है, सबसे यंगेस्ट प्लेयर बन गई है जिन्होंने अकेले इंडिविजुअल लेवल पे गोल्ड जीता है।
अगली current affairs देखते हैं। यही जो वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप हो रहा है, इसी इवेंट में इंडिया के एक और प्लेयर है, नाम याद रखो, ओजोस ओजस प्रवीण देवताल, ठीक है। तो इन्होंने पोलैंड के एक प्लेयर है उनको हरा दिया है और ये बन गए हैं इंडिया के पहले मेल प्लेयर, है ना, मेल आर्चर, जिन्होंने जो है गोल्ड मेडल हासिल किया है इस इवेंट में। तो याद रखना है, ये पहले इंडियन मेल आर्चर बन गए हैं, प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप में। अगली current affairs देखते हैं। एक आ, एक गैस फील्ड एरिया है, बेसिकली एक जगह है जहां पे ना गैस, नेचुरल गैस काफी ज्यादा है। उस जगह का नाम क्या है, तो जगह का नाम आप याद रखो तो अरस दोड़ा, ठीक है, अरस दोड़ा। तो ये जो जगह का, ये जो प्लेस जो है ना अरस दोड़ा, यहाँ पे काफी सारे नेचुरल गैस है। अब इस एरिया को सऊदी अरेबिया भी क्लेम कर रहा है, कुवैत भी क्लेम कर रहा है, और सिर्फ वो नहीं, इवन ईरान भी क्लेम कर रहा है। मतलब ये एरिया जो है सऊदी अरेबिया, कुवैत, ईरान सभी ये बोल रहे हैं कि ये हमारा है, तो इसलिए इनके बीच में कुछ टेंशन जो है वो डेवलप हुई है। तो आप बस ये प्लेस का नाम याद रखो, अरस दोड़ा, ठीक है। क्या है, तो बेसिकली एक ऐसा प्लेस है जहां पे नेचुरल गैस काफी ज्यादा है। अगली current affairs देखते हैं। हैदराबाद की एक कंपनी है, हैदराबाद की एक कंपनी है, यहाँ पे देखो Hyderabad based international crops research institute for semi arid tropics, तो ये हैदराबाद की कंपनी है, नाम याद नहीं रखना है आपको। और बांग्लादेश की एक और कंपनी है, बांग्लादेश एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट बारी, ठीक है। तो ये दो कंपनी जो है इन्होंने मिलकर के जो ग्राउंड नट जो होती है ना, जो मूंगफली जो होती है, इसका एक नया वैरायटी, एक अच्छी क्वालिटी की एक वैरायटी जो है इसको लॉन्च किया है कहां, बांग्लादेश में। और उस वैरायटी का नाम आपको बस याद रखना है। तो वैरायटी का नाम आप देखो कि क्या है, बाड़ी चाइना बादाम ट्वेल्व, है ना, बाड़ी चाइना बादाम ट्वेल्व। तो ये याद रखना है कि ये क्या है आपकी ग्राउंड नट, जिसको हैदराबाद और बांग्लादेश की जो, जो प्राइवेट कंपनीज जो है इन्होंने मिलकर डेवलप किया है। अगली current affairs हम लोग देख लेते हैं। अगली current affairs है फिच। फिच ने क्या किया है, डाउनग्रेड कर दिया है अमेरिका की क्रेडिट रेटिंग को ट्रिपल ए से ए ए प्लस में। अब होता क्या है समझाता हूं मैं आपको। देखो दुनिया में कुछ कुछ ऐसे संस्थाएं हैं, कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या करती है, रेटिंग प्रोवाइड करती है। जैसे फिच है या फिर मूडीज है, ठीक है, या फिर और ऐसी काफी सारी जो है मॉर्गन स्टैनली है। तो ये सब क्या करते हैं, ये सब ना, ये सब कंट्री को रेटिंग देते हैं। जैसे फिच जो है वो अगर ये कहता है कि इस कंट्री को हम ट्रिपल ए रेटिंग देते हैं, इसका मतलब क्या है कि ये कंट्री में पैसा अगर आपको लगाना है तो आपका पैसा बहुत ही सेफ है, आपका पैसा डूबेगा नहीं, आप आराम से पैसे लगाओ, ठीक है। मूडीज भी अगर ये रेटिंग दे रहा है या मॉर्गन स्टैनली भी ये रेटिंग दे रहा है, मतलब क्या है, ये जब रेटिंग, ये जब किसी कंट्री के बारे में बोलते हैं ना कि ये कंट्री को हम लोग ट्रिपल ए रेटिंग दे रहे हैं, इसका मतलब ये है कि दुनिया भर के जो इन्वेस्टर जो है, जो पैसे लगाने वाले हैं, वो क्या करेंगे, उस कंट्री में अपना बिजनेस खोलेंगे, पैसे लगाएंगे, शेयर मार्केट में पैसे लगाएंगे, क्योंकि उनको पता है इनका रेटिंग काफी हाई है, इनका पैसा डूबेगा नहीं।
लेकिन अगर इनका रेटिंग डाउन आता है, मान लो रेटिंग धीरे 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 नीचे डाउन आता है, तो इसका मतलब यह है कि रिस्क बढ़ रहा है, ठीक है। तो ट्रिपल ए रेटिंग से डबल ए प्लस, वैसे मैं बता दूँ डबल ए प्लस भी रेटिंग बहुत बढ़िया है, इंडिया का रेटिंग तो इससे भी कहीं डाउन है, ठीक है, इंडिया का रेटिंग डबल ए प्लस से भी कहीं डाउन है, ठीक है। तो ये भी रेटिंग खराब नहीं है, बहुत ही बढ़िया है। तो ये बस याद रखना है कि इन्होंने जो है रेटिंग को ट्रिपल ए से डबल ए कर दिया है, डबल ए प्लस कर दिया किसने, फिच, फिच रेटिंग एजेंसी है। तो ये था आज का करंट अफेयर। कोई डाउट पड़ी हो तो यहाँ मुझसे जुड़ जाओ। कुछ और हमारे चैनल है class oxide study, class oxide PYQ, उनको चेक करना बिल्कुल ना भूले। Thank you.